Hello dear students, so this is my 12th video and we were discussing the chapter of human development, मानव विकास। आज हम लोग इस चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ेंगे, that is indicators of human development and human development index. पिछले video में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि यह मानव पूंजी या मानव पूंजी निर्माण क्या होता है, यह किन स्रोतों से अपने आप को फॉर्म करता है और इसकी आर्थिक विकास में क्या महत्व होते हैं, ये सब हम लोगों ने पिछले video में डिस्कस किया था। आज हम देखेंगे कि ये किस प्रकार इंडिकेट करता है मानव के उत्थान के बारे में। मानव विकास के संकेतक के रूप में मानव विकास सूचकांक, जिसे हम Human development index के नाम से जानते हैं, इसकी जो प्रतिपादन हुई थी वो यूनाइटेड नेशंस की एक agency United Nations Development Programme ने वर्ष 1990 में पहली मानव विकास रिपोर्ट में किया था। तब से लेकर अब तक यूएनडीपी, जिसे हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने प्रतिवर्ष एक मानव विकास रिपोर्ट प्रस्तुत करती है और यह रिपोर्ट विभिन्न देशों के मानव सूचकांक के स्तर पर रैंकिंग करती है और इन रिपोर्टों के आधार पर मानव विकास सूचकांक का निर्माण करती है। अब हम देखेंगे ये मानव विकास सूचकांक है क्या, what is HDI। ये क्वेश्चंस जनरली आते हैं, बट अभी तो आपका एग्ज़ाम ऑप्शनल है तो कम से कम एक आइडिया होना चाहिए कि what is HDI, what are the indicators of HDI। तो एचडीआई तीन सामाजिक मापदंडों या सोशल इंडिकेटर्स का एक मिक्स्ड सूचक है, जिसमें वास्तविक प्रति व्यक्ति जीडीपी का ध्यान रखता है। किसी देश के एचडीआई का मूल्य निकालने के लिए तीन सूचकों को लिया जाता है। वह तीन सूचक हैं दीर्घायु, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं लॉन्गिविटी, दूसरा उसकी शैक्षणिक उपलब्धियां, एजुकेशनल अटेनमेंट्स, और तीसरा per capita real domestic product और इनकम, प्रति व्यक्ति वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद या आय। यही तीन इंडिकेट करते हैं कि Human development हो रहा है और किस प्रकार से वह हो रहा है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इसके पहले इंडिकेटर के बारे में, that is दीर्घायु या लॉन्गेविटी। इसे जन्म के समय जीवन की प्रत्याशा या expectation of life at birth द्वारा मापा जाता है, जिसे वर्तमान में अर्थशास्त्रियों द्वारा न्यूनतम 25 वर्ष तथा अधिकतम 85 वर्ष तक दिखाया गया है। दूसरा है उसकी शैक्षणिक उपलब्धियाँ, एजुकेशनल अटेनमेंट। इससे भी पता चलता है कि ह्यूमन कितना डेवलप हो रहा है, ह्यूमन बींग्स से कितना इकोनॉमी को फ़ायदा होगा। अगर जब तक शैक्षणिक उपलब्धि नहीं होगी ह्यूमन बींग्स के पास, एजुकेशनल अटेनमेंट्स नहीं होगा, तब तक प्रोडक्शन, तब तक डेवलपमेंट मुश्किल होता है। तो शैक्षणिक उपलब्धियों की माप निम्नलिखित वेरिएबल्स द्वारा की जाती हैं। सबसे पहले इसमें है एडल्ट लिटरेसी रेट, प्रौढ़ साक्षरता दर। इसमें क्या है, पंद्रह वर्ष या उससे ऊपर की आयु के सौ व्यक्तियों में जितने व्यक्ति स्टेटमेंट को पढ़ और लिख सकते हैं उसे प्रौढ़ साक्षरता दर कहते हैं या एडल्ट लिटरेसी रेट कहते हैं। इसके अंतर्गत दूसरा जो पॉइंट आता है वो है सकल नामांकन दर, जिसे ग्रॉस इनरोलमेंट रेट GER के नाम से भी जानते हैं। इसमें है जनसंख्या का वह भाग जिसका नामांकन प्राथमिक school, middle school, higher secondary या विश्वविद्यालय स्तर पर हुआ है, उसे ग्रॉस एनरोलमेंट रेट कहते हैं। तो हमने देखा कि शैक्षणिक उपलब्धियों में हम लोगों ने दो प्रकार से इसको डिवाइड कर रखा है। एक है एडल्ट लिटरेसी रेट और दूसरा है gross enrolment rate. Adult literacy जैसा नाम ही सजेस्ट कर रहा है कि कितने लोग हैं जो पंद्रह वर्ष या उससे ऊपर के हैं और वह पढ़े लिखे हैं, इसे एडल्ट लिटरेसी रेट कहते हैं। और सकल नामांकन दर हो गया ग्रॉस एनरोलमेंट रेट, कितनी जनसंख्या का वह भाग है जिसके नामांकन कम से कम स्कूल में किया हुआ है और विश्वविद्यालय में किया हुआ है, उसे जीएफआर कहते हैं। नेक्स्ट is third जो हमारा इंडिकेटर है वो है per capita real gross domestic product और इनकम। इसके द्वारा लोगों की क्रय शक्ति या वस्तुएँ तथा सेवाएँ खरीदने की शक्ति या व्यक्तियों का जीवन स्तर मालूम किया जाता है। इसकी गणना इस प्रकार की जाती है, प्रति व्यक्ति वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद इज इक्वल टू स्थिर कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन या कुल जनसंख्या। तो ये है मानव विकास सूचकांक।
अब हम देखेंगे कि यह मानव पूंजी और मानव विकास में क्या अंतर होता है। What is the difference between human capital and human development. मानव पूंजी शिक्षा एवं स्वास्थ्य के को सम्मिलित करते हुए श्रम उत्पादकता में वृद्धि का एक मीन्स है, एक साधन है, जबकि मानव विकास एक एंड है। मानव पूंजी साधन क्योंकि व्यक्ति के कौशल, ज्ञान एवं प्रशिक्षण का प्रयोग उत्पादन प्रक्रिया में करता है। मानव विकास एक लक्ष्य है जिसका अर्थ व्यक्तियों में अच्छी शिक्षा, कौशल, प्रशिक्षण के साथ साथ अच्छा स्वास्थ्य भी सुनिश्चित करना है। मानव पूंजी निर्माण वस्तुतः मानव विकास के लक्ष्य की प्राप्ति का एक मार्ग है। इस प्रकार मानव पूंजी और मानव विकास एक दूसरे के पूरक या कॉम्प्लीमेंटिंग फैक्टर हैं। अब हम देखेंगे भारत में मानव पूंजी निर्माण किस प्रकार होता है, human capital formation in India. Bharat में तीव्र आर्थिक विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने की दृष्टि से हम लोगों ने पढ़ा पंचवर्षीय योजनाओं में विनियोग करने की आवश्यकता को सैद्धांतिक रूप से स्वीकार तो कर लिया गया है, लेकिन पंचवर्षीय योजनाओं में मानव पूंजी निर्माण पर आवश्यकता के अनुरूप महत्व नहीं दिया गया है। इसके विपरीत विकसित देशों में पर्याप्त मानव पूंजी निर्माण के कारण स्किल फॉर्मेशन का स्तर काफ़ी ऊंचा है। तो भारत की पंचवर्षीय योजनाओं में मानव पूंजी निर्माण में शिक्षा, टेक्नोलॉजी, स्वास्थ्य पर किए गए व्यय के प्रतिशत को नीचे किया गया है। अब हम देखेंगे भारत में मानव पूंजी निर्माण की क्या सीमाएं हैं और क्या कठिनाई हैं। Limitations of human capital formation in India. Bharat में जो मानव पूंजी निर्माण के निम्न स्तर होने के जो रीजंस हैं वो इस प्रकार हैं। सबसे पहला जो रीज़न है वो है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, जनसंख्या में वृद्धि या जनसंख्या विस्फोट का नाम भी आप दे सकते हैं। भारत में जनसंख्या की वृद्धि बड़ी तीव्र है और जनसंख्या पहले से ही बहुत अधिक है। इतनी अधिक जनसंख्या के विकास के लिए बहुत अधिक साधनों की आवश्यकता होगी और भारत जैसे निर्धन देश के लिए इतने साधन की व्यवस्था करना संभव नहीं हो पाता है। दूसरा है निम्न उत्पादकता, लो प्रोडक्टिविटी। मानव पूंजी में सुधार के लिए जो विनियोग किया जाता है उसके बदले में तत्काल ही आय प्राप्त नहीं होता, बल्कि इस प्रकार के लाभों को प्रत्यक्ष रूप से नहीं मापा जा सकता है। अतः इस तरह के विनियोग को अनुत्पादक विनियोग समझा जाता है और निजी उपक्रम इस क्षेत्र में विनियोग करने के लिए प्रेरित नहीं होते हैं। तीसरा है रूढ़िवादिता, कंजर्वेटिज्म। भारत में क्या है कि व्याप्त रूढ़िवादी विचार तकनीकी ज्ञान को अपनाने और उसे लागू करने में बाधक सिद्ध होते हैं। इसके कारण मानव पूंजी निर्माण का स्तर निम्न बना हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट इज़ क्षेत्रीय विषमताएँ, रीजनल इम्बैलेंसेस। मानव पूंजी में सुधार के लिए जिन सेवाओं को उपलब्ध कराया गया है, वे देश के विभिन्न क्षेत्रों में असंतुलित देखे गए हैं। ये विषमताएँ ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में विशेष रूप से देखने को मिलती हैं, जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य आदि की विभिन्न सेवाएँ शहरी क्षेत्रों में ही उपलब्ध हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में इनकी घोर कमी देखने को मिलती है। Next point is lack of man power planning. मानवीय साधनों के आयोजन का अभाव है। मानव साधनों के उचित आयोजन के अभाव से देश में बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और मानवीय साधनों की मांग तथा पूर्ति के मध्य कोई विशेष संतुलन स्थापित नहीं किया जा सकता है। इसके फलस्वरूप एक ओर तो श्रम शक्ति नष्ट हो रही है और दूसरी तरफ श्रम का उत्पादन में योगदान कम होता चला जा रहा है। तो ये सब कारण है हमारे मानव पूंजी के लो लेवल का। So thank you students. Next class में हम लोग पढ़ेंगे शिक्षा के बारे में। मानवीय संसाधन विकास का एक आवश्यक इंडिकेटर है, इम्पोर्टेंस क्या है शिक्षा की और भारत में शिक्षा का क्षेत्र का क्या विकास है, इन सब टॉपिक को हम लोग नेक्स्ट video में देखेंगे। Thank you students.